हलो प्रेंच, वेलकम टो आई स्टेडी, एरपोर्ट अथोर्टी ओफ इंडिया के अंडर में जो पोस्ट ती जूनियर एक्जिकेटिव कोमन कैटरी की, इसका जो एक्जाम है, आज आप लोग का सुरू हो चुका है, 14 एंड 15 अक्टूबर को टोटल दो दिन ये एक्जाम से बात किये, उसके आधार पर मैं आप लोग को बता देता हूं, जो आप लोग की फर्स शिप्ट की जो रिपोर्टिंग टाइम थी, वो 7.30 ती ती, और उन्होंने के लिए लिए मेंशन कर रखा था, एडिमिट कार्ड में कि 15 मिनिट पहले आप लोग को अपने एक्जाम स कर दी जाती है, फिर सर एक्जाम किस्से में सुरू होता है, तो एक्जाम स्टार्ट होता है, आप लोग का 8.30 से ले करके 10.30 के बीच में, तो जिनका भी एक्जाम अपकमिंग सिप्ट में इस आधार पर अपने जर्णरी को सेट करिएगा, कि आप लोग की जो रिपोर्टि से आ ले करके 10.30 तक आप लोग का एक्जाम स्टार्ट हुआ है, तो यह ता आप लोग का एक्जाम की एंट्री और क्लोज से लेटेड जो डाउट था, तो सर अब जो अपकमिंग सिप्ट वाले उन्हें किस्से में एंट्री होगी, तो जो नेक्स सिप्ट होगी आप लोग का एक्जाम होगा second shift का तो टूल 12.30 से लेकर के 2.30 तक second shift का एक्जाम होगा 12 बज़े आप लोग के entry close कर दी जाएगी और 11.11 से थोड़े पहले आप लोग के entry start कर दी जाएगी second shift वालों की उसके बाद जो 3.30 वालों की जो reporting है वो 3.30 है 3.30 reporting है तो बज़े इनकी entry close हो जाएगी चार पीम पर थर्ड शिफ्ट वालों की entry close हो जाएगी और तिरी थर्टी से पहले इनकी entry start हो जाएगी तो थरी थर्टी से लेकर करके फोर पीम तक तो आप लोग का entry time है और exam timing क्या रहेगा 4.30 से लेकर के 6.30 तक तो ये ता आप लोग का थर्ड शिप्ट का तो तीनों शिप्ट का बता चुका हूं कि किस से में एक्जाम स्टार्ट हुआ है और एंट्री का वह स्टार्ट हुई एंट्री कब क्लोज हुई है तो बाकि और तो कोई खास है ऐसा कुछ नहीं डाउट रही जो आप लोग में पुछे हूं और आएडी कार्ड लेकर जाना है उसकी जिरोक्स करवा लिजएगा और फोटोस पर चिपका लिजएगा साइन कर लिजएगा तो इतनी चीज़े कोई मेजर ज्यादा इशू नहीं आरा एक्जाम सेंटर पर तो वह नॉर्मल ही है तो अगर फिर भी आप लोग को डाउट रह जात